इसरो ने चांद की सत्य पर मौजूद लेंडर विक्रम की लोकेशन का पता लगा लिया है चांद का चक्क लगा रहा है और बीटर द्वारा खीची गई फर्मल इमेज के जरीए विक्रम लेंडर की लोकेशन का पता चला है इसरो के चीप KСE1 ने बताया कि चांद की सत्या पर विक्रम लेंडर की लोकेशन मिल गई है और आर्बिटर ने लेंडर की एक थर्मल इमेज क्लिक की है जिसे लेंडर को खोजने में हमें काफी सहायता मिलेगी उनका कहना है कि लेकिन अभी तक उससे कोई संपर्ख नहीं हो पाया है उनका कहना है कि हम संपर्ख करने की कोशिस कर रहा है और जल्द ही इससे संपर्ख कर लिया जाएगा उन्होंने बताया कि आर्बिटर से जो थर्मल तस्वीरे मिली हैं उनसे चांद की सत्या पर मौजूद बिक्रम लेंडर की लोकेशन का पता चला है उन्होंने बताते हुए कहा कि इसरों के बैग्यानिक लगादार लेंडर बिक्रम से संपर्ख करने की कोशिस में जूटे हुए हैं इसके लिए आने वाले अगले बारा दिन कापी महत्वूड साबिथ होने वाले हैं रसल आपको बता दे कि लुनार दे होने की वज़ा से अगले बारा दिनों तक चांद पर दिन रहेगा एक लुनार दे पिट्री के चोग्दर दिनों के बराबर होता है जिसमें से दो दिन निकल गए हैं इन 12 दिनों के बाद चांट पर 14 दिनों तक अन्हेरा रहेगा रात होने की वज़े से बैग्यानिकों को लेंडर से सब्ब़ करने में काफित परिसानियों का सामना करना पर सकता है उन्होंने बताया कि बिक्रम और आर्बिटर दोनों में ही हाई वेजिवेशन कैमरे लगे हुए आर्बिटर एक साल तक चांट के चक्कर लगाता रहेगा इस दोरां वो थर्मल इमेजेस कैमरे की मदसे लेगा और इसको धर्ती पर इसो के मिशन कंट्रोल रोंग को भेशता रहेगा उनका कहना है कि इस तरक के कैमरे अमोची से उत्पन गर्मी का पता लगाते हुए उसकी थर्मल इमेज प्यार करते हैं कैमरे से निकली केड़े जानकारी को इलेक्रानिक सिग्नल में बदल देती है इसरो चीपना तैना है कि विक्रम लेंडर और प्रग्यान रोवर कितना काम करेगा इसका तो डेटा एनलाइज करने के बाद ही पता चलेगा अभी तो यह पता लगाने की कोशीश हो रही है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था जिसके कालर महज दो दस्मलों एक किलम्टों के दोरी पर जाकर लेंडर से संपर तूट गिया केसीवन का मानना है कि विक्रम लेंडर के साइट में लगे छोटे छोटे चार इस्टिरिंग जियर में से किसी एक ने काम करना बंद कर दिया होगा जिसकी वज़ा से लेंडर की चांद के सर्था पर हार्ड लेंडिंग होई हो उनका कहना है कि वैग्यानिक की इस बिंदू पर भी काम कर रहे हैं उन्होंने बताया कि हार्ड लेंडिंग का मतलब होता है कि सता पर ज्यादा स्पीड के साथ किसी आन को लेंड करना जब तो स्पेस्क्राफ्ट या अंत्रिक्स उपकरण निधारी गती के बजाए तेज गती के साथ सता पर लेंड करते हैं तो उसे हाई लेंडिंग कहते हैं उनका कहना है कि साप लेंडिंग में स्पेस क्राप या अंत्रिक्स उतकरा नेधारी धीमिगती के साथ किसी प्लैनेट के सता पर पहुंचता है